नमस्कार स्वागत हैं आपका हमारे चैनल कल्पना ओलिन बन पर आज हम आपको करके दिखा रहे हैं एक पाद पदमतान आसन इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आप अर्ध पदमासन में बैठें अपने एक पैर को सीधा करें दूसरे पैर को मुलधार से लगा कर रखें एक गुट्ने को अपने सर से लगाएं यही और आप पैर बदल कर भी करें तो कछ लोग इस असन को अर्धब्मतान आसन भी कहते हैं इस आसन either करने से पेट की चर्भी कम होती है प्रजनन अंगो में लाप मिलता है पैर सुडोल होते हैं जांगों का फैट कम होता है पär मजबूत होते हैं साथ ही आपकी संतुलन शक्ति बढ़ती है मेरु दंड भी लचीला होता है सशक्त्र होता है और रोग मुक्त होता है यदि आपको विर स्लिप डिक्स की परेशानी है या साइटिका की कोई परिशानी है मेरु दंड की कोई परिशानी है तो आपको यह आसन नहीं करना चाहिए इस आसन को आप अपनी शमता अनुसार दोहरा सकते हैं दोनों पैरों को बदल बदल कर आप इस आसन को दोहरा सकते हैं कम से कम आप यह आसन पांच मिनट तक अवश्य करें यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें